अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी Aaloo matar ki sabzi, और ये बनाना भी बहुत आसान है। तो इसके लिए हम सबसे पहले टू टेबलस्पून ऑयल गरम कर लेंगे और उसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके इस तरह फ्राई कर लेंगे और इसको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं तो इस पॉइंट पर हम टमाटर ऐड कर देंगे। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और इनको कट करके इसमें ऐड कर दिया है। तो अभी हम इसको तीन से चार मिनट तक पका लेंगे ताकि टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाए। और इसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें कुछ ड्राई स्पाइसेस। तो सबसे पहले हम ऐड करें लाल मिर्च का पाउडर, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन टीस्पून लिया है। वन टीस्पून या आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, और हल्दी पाउडर के बाद हम लेंगे धनिया पाउडर, और यहाँ पे मैंने लिया है अराउंड टू टेबलस्पून धनिया पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मीडियम फ्लेम पर हम इन मसालों को जब अच्छे से भून लेंगे। तो अराउंड फाइव टू एट मिनट्स तक हम इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए ऑयल इसमें आ गया ऊपर, तब हम इसको क्लोज़ कर देते हैं और दो से तीन मिनट तक इसको पकाएंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट बाद हमने इसको ओपन कर लिया है और इसमें देखिए टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। आप चाहें तो इस पॉइंट पर टमाटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए अब जब टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए तो हम यहाँ पे आलू ऐड करेंगे। तो हमने अराउंड टू हंड्रेड ग्राम्स आलू लिए हैं और उनको जो है वो क्यूब्स में कट कर लिया है और इनको अच्छे से वॉश करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आलू ऐड करने के बाद दो से तीन मिनट हम इसको पकने देंगे और फिर उसके बाद हम मटर ऐड कर देंगे, क्योंकि हम फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो वो भी गलने में जो है वो टाइम लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अराउंड टू कप लिए हैं मटर और अब हम इनको अच्छे से मिक्स करके मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
तो तीन से चार मिनट हमने अच्छे से Aloo और मटर को अच्छे से पका लिया मीडियम फ्लेम पर। अब हम गलने के लिए इनको रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे अराउंड वन कप पानी ऐड कर दिया है और इसको हम गलने के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर रख देंगे। तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स लगेंगे इनको गलने के लिए। और यहाँ पे मैंने ऐड कर दी है दो से तीन हरी मिर्चें। तो ये जो मिर्चें हैं ये थोड़ी जो मोटी वाली मिर्च होती है वो है और ये तेज़ नहीं होती ज़्यादा, तो वो मैंने ऐड कर दी है। और अब हम इसको कुछ देर और रख देंगे लो फ्लेम पर और फिर उसके बाद चेक करेंगे। तो ये देखिए Aaloo matar ki sabzi बिल्कुल तैयार हो गई है। इस पॉइंट पर आप चाहें तो नमक टेस्ट कर लें और अगर ज़रूरत लगे तो उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और बस लास्ट में इसमें हमने ऐड कर दिया है कोरिएंडर। कोरिएंडर लीव्स से अब इसको हमने गार्निश किया है। तो चलिए इसकी अब प्लेटिंग करते हैं। और प्लेटिंग करने के बाद हमने इसके ऊपर और थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दिया है। तो ये थी आज की रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Allah HAFIZ. Thanks for watching.